तो हमारे घर में तो ना कच्चे केले इतने ज़्यादा आते हैं कि मैं उनकी एकदम अलग-अलग रेसिपीज़ हमेशा से ट्राई करती हूँ और हमारे घर में तो ये सबको काफ़ी पसंद आते हैं। तो आज शाम के टाइम मैंने सोचा कि चलो ये जो केले हैं इन्हीं से ही बना देती हूँ एक ऐसा स्नैक्स जो कि तीन से चार बंदे आराम से खा सकते हैं। मतलब सिंपल आप इतने से की सब्जी तो बना नहीं सकते, लेकिन आपको इस तरीके से इसे बनाओगे ना तो आप आराम से इसको टी टाइम में इंजॉय करके खा सकते हो। एकदम क्रिस्पी, करारा, क्रंची सा बनेगा और चाय के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं। आप चाहे तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, कभी आप ट्रैवलिंग पे जाएं तो भी आप ले जा सकते हैं। एकदम सुपर टेस्टी है और कच्चा केला है तो खाने में कोई नुकसान भी नहीं है। तो फटाफट से ना आपको केले ले लेने हैं। मैंने यहाँ पर इस तरीके से ये केला ले लिया है और चाकू से हम इसके जो बाहर के जो छिलके हैं उसे निकाल लेंगे। तो बस एक काम ये बोरिंग होता है कि इसके छिलके निकालने में काफ़ी दिक्कत होती है क्योंकि काफ़ी हार्ड होते हैं। मतलब कि जो पके हुए केले होते हैं उससे तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं, इसलिए बस इसको एक ये निकालने की थोड़ी दिक्कत होती है। बाकी तो ये रेसिपी ना झट से बन जाती है। आप चाहे तो जब आपकी किटी पार्टी हो या फिर कोई टी टाइम स्नैक्स हो या फिर आप जो है स्टार्टर सर्व करना चाहते हो मेहमानों को, तो आप इस तरीके से इसे ज़रूर से बनाया कीजिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर केला ले लिया है, छिलका निकाल लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है ना, सिंपल है, सबसे पहले इसे वॉश कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से इसे अच्छे से रब कर दूंगी क्योंकि बाहर जो होता है ना, जब इसका छिलका निकाल देते हैं तो बाहर का एरिया थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक होता है, इसलिए इसकी मिट्टी एकदम अच्छे से साफ़ कर दीजिएगा। उसके बाद आपको ना इस तरीके से लंबा लंबा चिप्स टाइप में इसे काट लेना है। ये देखिए एकदम पतले। आप चाहे तो ना इसे गोल शेप में भी काट सकते हैं, लेकिन मैं इसको इस तरीके से बना रही हूँ, इससे जो है ना काफ़ी बढ़िया लगता है और एक एक सिंगल पीस जो है ना अच्छा दिखता है, साथ के साथ पेट भी भर जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक केले से चार से पाँच पीस निकाले हैं एकदम पतले। इसमें आप ये ध्यान रखिएगा कि आप इसको जितना पतला पतला काटेंगे ना उतने ही ज़्यादा क्रिस्पी होंगे ये। एक तरीके से जैसे भाजा बनाते हैं ना, बैंगन भाजा, आप इसे कह सकते हैं कि ये केले का भाजा बना रहे हैं हम। तो सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच के करीबन लाल मिर्च पाउडर लिया है, साथ ही थोड़ी सी हल्दी पाउडर ले ली है, थोड़ा सा धनिया पाउडर। उसके बाद अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं नमक। तो नमक को आप ध्यान में रखिएगा कि अगर आप कोई ऐसा मसाला इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें ऑलरेडी नमक हो तो नमक की क्वांटिटी उस हिसाब से आप कम कर सकते हैं। साथ के साथ मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला और यहाँ पर लिया है चाट मसाला। इसके अलावा पे मैंने जो है दो स्पून करीबन बेसन ले लिया है। अब आपको क्या करना है, सिंपल इन सबको एक साथ मिक्स कर लेना है ताकि सारे मसाले जो हैं एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए।
और जब आप इस तरीके का ये मिक्सचर रेडी कर देंगे ना तो मेन आपका ये जो बेस है वो एकदम रेडी हो चुका है। इसके अलावा आप इसमें कोई और सा मसाला जैसे कि पेरी पेरी मसाला, मैगी मसाला मतलब कि अगर आप किसी छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप इसे मतलब बिना फ्राई करे हल्का सा फ्राई करते हुए, एयर फ्रायर करते हुए भी बना सकते हैं, नहीं तो शैलो फ्राई बना सकते हैं। बस इसकी ट्रिक ये है कि आप जब भी इसको कोट करें ना तो सबसे पहले ना इसको गीला कर लीजिए। केले को मैंने इसलिए गीला करके मतलब एक बोल में पानी के साथ ही रखा है ताकि मैं एकदम इसको लगाऊँ ना तो ये अच्छे से कोट हो जाए। अगर आप इसमें ड्राई जो है केला लगा लेते ना तो फिर जैसे ही आप इसको फ्राई करते तो इसका मसाला एकदम तेल में छूट जाता। लेकिन जब आप इस मेथड से बनाएँगे ना कि मतलब कि केले को एकदम पानी में डिप करके उसके बाद इस पर मसाला चिपकाएँगे तो उसके बाद जब आप इसको फ्राई करते हैं ना तो ये तेल भी गंदा नहीं करता और इसका मसाला भी बिल्कुल नहीं निकलता। क्योंकि बहुत बार आप ड्राई में लगा देते हैं ना मसाला तो क्या होता है कि फ्राई करते टाइम सिर्फ मटेरियल ही रह जाता है, मसाला तो एकदम तेल पे ही छूट जाता है। तो इस तरीके से मैंने केले को गीला करके ही इस तरीके से लगाया है और ये मसाला एकदम अच्छी तरीके से चिपक जाता है। जब भी कच्चा केला आता है ना, ज़्यादातर मैं इस रेसिपी को बनाती हूँ क्योंकि मेरी खुद की भी ये पर्सनल फेवरेट है। चाय के साथ बहुत अच्छी जाती है और बहुत ही अच्छा मतलब टेस्ट आता है। नॉर्मली जैसे हम दाल चावल या रोटी सब्जी खाते हैं, आप उसके साथ इसको साइड में भी खा सकते हैं। जैसे कि आप बैंगन भाजा खाते हैं उस तरीके से भी आप इसे खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पर इसे डाल दूँगी और आप देख सकते हैं कि तेल में मसाला बिल्कुल नहीं निकल रहा है और सारे जो चिप्स हैं ये अच्छी तरीके से जो है फ्राई भी हो जाएँगे, एकदम क्रिस्पी हो जाएँगे, मसाला बिल्कुल भी तेल में नहीं छूटेगा। और अब हम इसे अलट पलट करके ना दोनों साइड अच्छे से पकने देंगे। तो जब आप इसे निकालेंगे ना तो इसमें तेल आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा क्योंकि ये ज़्यादा तेल ऑब्जॉर्ब नहीं करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे से चिपका हुआ है और तेल बिल्कुल साफ़ है। तो यही मेथड है, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसे पका लेना चाहिए अलट पलट करके, ताकि एकदम क्रिस्पी हो जाए। और आप इसको दो पीस करेंगे ना तो एकदम ऐसा होगा जैसे कि चिप्स होते हैं ना, सेम वैसे ही। और मसाले से तो इसके टेस्ट को काफ़ी जो है एकदम बढ़िया करके इन्हेंस हो जाता है इसका टेस्ट। ये देखिए अच्छे से हम ये कुक कर लेंगे। और जब आप देख लेंगे कि इनका कलर जो है एकदम चेंज हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं एकदम अच्छा सा कलर आ चुका है और मसाला तो आप देख ही रहे हैं कैसा लग रहा है। तो बस अब आपको निकाल लेना है। मुश्किल से आपको इसको करने में पाँच से दस मिनट लगेंगे, इसके अलावा बिल्कुल नहीं लगेगा। अगर आप इसे पतला काट लेते हैं तो इसे पकने में भी टाइम नहीं लगता, प्लस ये एकदम क्रंची क्रिस्पी बनता है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और अच्छे से झाड़ लेते हैं इसका तेल। तो तेल भी देखिए बिल्कुल साफ़ है, इसने ज़्यादा तेल पिया भी नहीं है।
और ये देखिए, हो गए हमारे नए तरीके के बनाना चिप्स एकदम रेडी। हाँ, ये कह सकते हैं कि ये कुछ अलग तरीके के चिप्स हैं। इसका टेस्ट जो नॉर्मल बनाना चिप्स होते हैं ना, उससे भी ज़्यादा बढ़िया मुझे लगता है। ये देखिए, एकदम परफेक्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप चाहे तो अगर आप ज़्यादा मसाला पसंद करते हैं, आप ऊपर से नींबू छिड़क सकते हैं इसके, और चाट मसाला डाल करके या काला मसाला डाल करके काला नमक डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और हो गया हमारा ये बनाना का एकदम सुपर टेस्टी और सुपर क्रिस्पी क्रंची वाला बनाना स्नैक्स रेडी। तो इसे गर्मा गर्म आप इसे चाय के साथ खाइए या फिर आप इसे स्टोर कर लीजिए। हो गया एकदम रेडी।